नमस्कार, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। आज जिस पुस्तिका पर हम चर्चा कर रहे हैं वह गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित अमोघ शिव कवच है। Code 230 है। मूल्य केवल पाँच रुपये, पृष्ठ पुस्तिका में तीस है। स्कंद पुराण के ब्रह्मोत्तर खंड से लिया गया यह अमोघ शिव कवच है। महर्षि ऋषभ ने इसका उपदेश करके एक संकट संकटग्रस्त राजा को दुख मुक्त किया था। जो पुस्तिका है उसमें मूल संस्कृत कवच और उसका हिंदी अनुवाद दोनों दिया गया है। यहाँ कवच की महिमा का वर्णन किया गया है। <clears throat> यहाँ जानकारी दी गई है, पहले विनियोग छोड़कर ऋषि आदि न्यास, करण न्यास और हृदय आदि अंग न्यास करके भगवान shankar का ध्यान करें, तदनंतर कवच का पाठ करें। विनियोग, ऋषि आदि न्यास, करण न्यास और हृदय आदि अंग न्यास दिया गया है। फिर ध्यान के पश्चात कवच दिया गया है। ऋषभ जी कहते हैं, जो संपूर्ण पुराणों में गोपनीय कहा गया है, समस्त पापों को हर लेने वाला है, पवित्र जयदायक तथा संपूर्ण विपत्तियों से छुटकारा दिलाने वाला है, उस सर्वश्रेष्ठ शिव कवच का मैं तुम्हारे हित के लिए उपदेश करूंगा। उसके बाद वो बताते हैं कि इस प्रकार से आसन बिछाकर इंद्रियों को वश में करके प्राणायाम पूर्वक भगवान शिव का चिंतन करें, क्या चिंतन करें और इस प्रकार ध्यान करके शिव कवच के द्वारा अपनी रक्षा करें। शिव कवच में भगवान shankar से प्रार्थना करते हैं कि वह हर दिशाओं में रक्षा करें, हर स्थान पे रक्षा करें, मेरे हर अंगों की रक्षा करें। इस प्रकार से भगवान शिव से प्रार्थना करते हैं। कुल तैंतीस इसमें श्लोक हैं। सत्ताईसवें के अंतर्गत ही भगवान शिव की वंदना आती है, जिसमें उनका पर परमात्मा रूप से उनकी वंदना की गई है। अट्ठाईसवें में फिर से ऋषभ जी कहते हैं कि इस प्रकार यह वरदायक शिव कवच मैंने कहा, यह संपूर्ण बाधाओं को शांत करने वाला था, समस्त देहधारियों के लिए गोपनीय रहस्य है। उसके बाद तैंतीसवें तक में वह शिव कवच को पाठ करने के फल का वर्णन करते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।